जब भी आप नई बकरियाँ खरीदने के लिए जाओ तो आपको खरीदते समय क्या सावधानियाँ रखनी है और जब खरीद के ले आओ तो shed के अंदर आपको पहले पहली बार लाते ही आपको क्या क्या सावधानियाँ रखनी है, उसके बारे में आज इस वीडियो में पूरी चर्चा करने वाले हैं अपने। तो इस वीडियो को आपको पूरा ध्यान से देखना है। हर कोई नई बकरियाँ खरीदेगा और खरीदने के बाद वो खरीदते समय भी गलतियाँ करेगा और shed में लाने के बाद भी गलतियाँ करने वाला है बहुत सारी। तो इस वीडियो को आपको पूरा ध्यान से देखना है, इसके बारे में पूरी जानकारी इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं। तो अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और घंटी का आइकन दबा लो ताकि ऐसे बढ़िया वीडियो आपको रोजाना मिलते रहें। तो चलिए अपना वीडियो आज का शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको बता देते हैं कि आपको खरीदते समय क्या सावधानियां रखनी, उसके बाद बताऊंगा कि आपको shed पर लाने के बाद भेड़ या बकरी, उसके बाद में आपको क्या क्या सावधानियां रखनी है। क्योंकि बहुत से लोगों का मतलब मैसेज आता है कि सर नई बकरियां लेके आए थे और बकरियां वो मर गई हैं, बच्चे वो मर गए हैं। तो इसके बारे में बताऊंगा कि क्या वजह होती है नई बकरियों को लाने पर मरने के लिए, आप क्या गलतियां कर रहे हो उसकी वजह से मरती हैं। खरीदते समय बहुत लोगों को नुकसान हो जाता है, तो उसके बारे में बताने वाला हूं कि क्या क्या नुकसान हो सकता है। तो चलिए आप अपना वीडियो वो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, खरीदते समय सबसे ज्यादा गलती यही करते हो कि आपको नस्ल की जानकारी नहीं होती और बेचने वाला आपको बढ़ा चढ़ा के वो बहुत सारी जो कमियां है वो छिपा के आपको खराब नस्ल है वो दे देता है। आप पैसे वो ओरिजिनल नस्ल के दे के आ जाते हो, लेकिन ब्रीड है वो आपको नॉलेज नहीं होने की वजह से मिक्स ब्रीड दे देता है। यानी कई जो नस्ल है उनका मिक्स किया हुआ और दिखने में वो आपकी नस्ल जैसा लगेगा लेकिन वो प्योर नहीं होता। उसके काफी मतलब कमजोरियां कमियां होती हैं वो उसमें आ जाती हैं, जिससे आपका मतलब जो बकरियां हैं वो ग्रोथ उतनी नहीं करती है जितना होना चाहिए उसकी नस्ल का। तो एक तो गलती ये करते हो आप सबसे पहले। दूसरी बात है, अनजान जगह से खरीद लेते हो और किसी बिचौलिए या ठेकेदार के चक्कर में पड़ जाते हो आप, दलाल के चक्कर में, तो वहां पर सबसे ज्यादा नुकसान होता है। कभी अब आपको बकरियां खरीदनी है तो आप डायरेक्ट जो किसान है खेत खेत में या गांव में कहीं भी डायरेक्ट जो पालन पालन करने वाला है, बकरी पालन करने वाला है, आप डायरेक्ट उससे जाके खरीदें, वो आपके हो सके जहां तक चीटिंग नहीं करेगा। या फिर जो गवर्नमेंट संस्थान है, बहुत सारे goat farm है गवर्नमेंट के, सीप farm भी है, वहां से आप खरीदें, वहां जाके पता करें कैसे खरीदने का प्रोसेस है, वो सारी चीजें बता देंगे। और खरीदने जाओ तो आप किसी एक्सपर्ट को साथ ले जाओ, कोई दिक्कत नहीं, वो एक दो दिन की फीस भी लेता है तो वो आपको फायदा देगा, आगे चलकर आपकी नस्ल वो अच्छी आएगी, तो वो एक दिन दो दिन की फीस है वो आपको ज्यादा नुकसान नहीं करने वाली है, वो बेनिफिट ही देने वाली है आगे जाके। ठीक है, तो अब बात कर लेते हैं, आप लेके आ गए तो आपको लाते समय एक तो क्या है कि जो रास्ता है वो काफी लंबा ना हो, यानी काफी दूरी से बकरियां ना खरीदें आप, हो सके कोशिश करें कि नजदीक से खरीदें, मजबूरी हो तो ही दूर से लेके आए। तो दूर से लेके आने के बाद आपकी गाड़ी है वो आरामदायक होनी चाहिए, ना हो कि मतलब एकदम ठूस के भर लिया आप उनको, और तो क्योंकि वो भी जीव है, सजीव है, ऑक्सीजन की कमी होगी, ढका हुआ होगा, सर्दियों में लेके आ रहे हो तो लाते समय सर्दियां भी उनको लग सकती है।
गर्मियों में लेके आ रहे हो तो उनको बहुत ज्यादा तप, तपत है, गर्मी है, वो भी लग सकती है रास्ते में आते समय। तो आप मतलब दूर से बकरियां खरीद रहे हो तो मौसम का सबसे अच्छा मतलब ध्यान रखना बहुत जरूरी है आपको। जो बढ़िया मौसम रहता है वो ये मानो कि सितंबर से लगा के और नवंबर के बीच में डेढ़ दो महीने ये मौसम अच्छा रहता है। फिर आपका फरवरी मार्च है वो वो मौसम भी ठीक है, लगभग sardi गर्मी बरोबर रहती है। गर्मियों में इतना ज्यादा नुकसान नहीं होता जितना सर्दियों में लेके आते हो। तो सर्दियों में तो आपको नई बकरियां खरीदनी, एक तो बारिश के मौसम में और एक बहुत ज्यादा sardi में दिसंबर जनवरी में, तो इन इन मौसम में आपको नई बकरियां नहीं खरीदनी चाहिए। बारिश के मौसम में तो बिल्कुल भी नहीं खरीदनी चाहिए, काफी ज्यादा बीमारियां उसके अंदर आती है। अच्छा, आप लाते ही आपके पास पहले से बकरियां उसमें लाके आपने बांध दिया तो जो बीमारियां वो लेके आएगी साथ में वो आपकी जो बकरियां घर पर है उनकी भी लग जाएगी, या आपकी बकरी कोई बीमार है तो वो बीमारियां उसमें लग जाएंगी। लाने के बाद कम से कम सात दिन तक, छह से सात दिन तक बाहर से जो बकरियां भेड़ बकरी लेके आ रहे हो उनको अलग रखो, आप अलग बाड़े में रखो, अलग रखो। जब तक कंफर्म ना हो जाए कि इनमें कोई बीमारी नहीं है तब तक उनके एक साथ है वो, आप एक साथ मत रखो उनको। और जब खरीद के लाओ तो उससे ईमानदारी से पूछना कि सर कोई दिक्कत नहीं है, मतलब थोड़ा आ, मतलब पैसा ही तो लगेगा, मैं टीकाकरण वगैरह करा लूंगा, आप मेरे को ईमानदारी से बता दो कब का टीकाकरण किया हुआ ताकि उस हिसाब से मैं टीकाकरण करवा लूं, और डीवार्मिंग कब की हुई है। तो ये चीजें आपको एकदम विश्वास के साथ उससे पूछनी है, वो पूछनी जरूरी है आपको, क्योंकि अगर काफी लंबे समय से टीकाकरण नहीं किया, डीवार्मिंग नहीं की हुई है, तो लाने के बाद काफी बीमारियां हैं वो रास्ता तय करके आएंगी तो आप काफी बीमारियां उनके अंदर आ जाती हैं। तो वो आपको ईमानदारी से बता दे तो जो दलाल होगा वो तो झूठ बोलेगा कई बार, बहुत बार, मैं नहीं कहता कि सभी खराब होते हैं, लेकिन मैक्सिमम क्या होता है वो झूठ बोल देते हैं कि अभी भी टीकाकरण किया, अभी भी डीवार्मिंग की है, चाहे कभी का ही किया, उनका पैसा होता है वो, ठीक है ना। तो अगर आप किसान से लेके आते हो तो लगभग ईमानदारी से बता देते हैं कि मैंने इतने पहले ये ये दवाइयां इनको दी थी। <clears throat> लाने के बाद सबसे पहला काम आपको डीवार्मिंग का करना है। अगर मान लो कि पंद्रह बीस दिन या महीना हो गया है तो आ, कम से कम महीना हो जाए तो उसके बाद, वैसे तीन महीने बाद डीवार्मिंग करनी होती है, लेकिन आप नई बकरियां खरीद के ला रहे हो, महीने भर पहले डीवार्मिंग की है तो लाते लाने के बाद आपको एक बार डीवार्मिंग करनी जरूरी है। डीवार्मिंग का अलग से मैंने वीडियो बनाया हुआ, उस पर जाके देख लेना आप कौन कौन सी दवाइयां हैं। मैंने दो तीन दवाइयों का नाम बताया था, वो डीवार्मिंग का अलग से वीडियो है, देने का तरीका, करने का तरीका, सब कुछ बताया हुआ मैंने। तो डीवार्मिंग करना है, प्लस सात दिन तक उनको अलग रखना है, सेपरेट सेपरेट रखना है, उनको मिक्स नहीं करना है। और उसके बाद में अगर उनका टीकाकरण नहीं किया हुआ है तो आप टीकाकरण स्टार्ट कर सकते हो एक एक महीने के गैप से आप, यानी तीन टीके हैं वो बहुत जरूरी है बकरियों के अंदर। एक तो जो एंट्रोटॉक्सिमिया का ईटी का ईटी और टीटी का टीका होता है वो लगभग एक डोज में ही आ जाता है, ईटी प्लस टीटी आता है, ठीक है ना। तो एक तो जिसको एंट्रोटॉक्सिमिया बोलते हैं, एक तो वो हो गया, वो लगाना बहुत ज्यादा जरूरी है। और एक हो गया आपका हम मतलब ये जो खुरपगा मुंहपगा रोग है, एफएमडी का टीका है, ये आपको लगाना बहुत जरूरी है। और एक पीपीआर का, ये तीन वैक्सीनेशन आपको बहुत अनिवार्य है।
ठीक है, जैसे कोई डेजर्ट के इलाके में रहता है, राजस्थान के मरुस्थलीय इलाके में रहता है, बारिश होती नहीं है, कोई गिल्ला है ही नहीं, बिल्कुल सूखे मौसम में रहती है, तो खुरपका मुंहपका बीमारी इतनी ज्यादा नहीं आती। लेकिन जहां ज्यादा नमी रहती है, बारिश ज्यादा होती है, नमी वाला एरिया है, तो वहां पर तो जो खुरपका मुंहपका रोग है, FMD, foot and mouth disease, उसका टीका लगाना बहुत जरूरी है आपको, अनिवार्य है ये मान लीजिए। तो बाकी पीपीआर का इनका तो लगाना जरूरी है ही है, तीन टीके तो आपको कम से कम लगाने चाहिए, बाकी और भी आप लगा सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है। तो टीकाकरण करने, हर टीकाकरण के बीच में आपको एक मंथ का गैप रखना जरूरी है, क्योंकि जो टीकाकरण आप करोगे वो एक महीने तक पूरा वर्क करेगा, उसके शरीर में एंटीबॉडी बनाने में उतना टाइम लगेगा, तो उस दौरान आप दूसरा टीकाकरण न करें। ठीक है, अगर आप चाहो तो लगभग मार्च अप्रैल से टीकाकरण शुरू कर सकते हो। जैसे आपने फरवरी और मार्च में आप बकरियां लेके आए तो मार्च में लाते ही या अप्रैल में आप टीकाकरण कर दो, पहला ही आते ही सबसे पहले एफएमडी लगा दो आप, और उसके एक महीने बाद में आप पीपीआर लगा दो, फिर उसके एक महीने बाद में जो बचा हुआ ईटीटीटी है वो लगा दो आप। तो <clears throat> वैक्सीनेशन होना जरूरी है। कोशिश करें कि वैक्सीनेशन शुरू करने से पहले आपकी डीवार्मिंग है वो की हुई होनी चाहिए। तो डीवार्मिंग आप आराम से कर सकते हो घर पर, एक बार आपने देख लिया कैसे करना, आप मेरा वीडियो देख लेना अपने चैनल के ऊपर है डीवार्मिंग का, तो आप आराम से जो इंजेक्शन सीरीज आती है इंजेक्शन वाली, उससे आप मुंह में दे के आराम से आप दवाई दे सकते हो। जो मैंने दो तीन दवाइयों के नाम भी बताए थे, बार बार दवाइयों के नाम मैं हर वीडियो में बताऊंगा तो सर कौन सा है, वो एक प्रचार जैसा हो जाएगा। बाकी मेरा जो बेस्ट रिजल्ट है वो हाईटेक दवाई है, वो आप उसमें ये फायदा है कि ज्ञापन है या नहीं है उसका झंझट नहीं, आप किसी भी बकरी को दे सकते हो, बकरों को दे सकते हो। और जो एनबेंडाजोल फेनबेंडाजोल है उसमें थोड़ा डाउट रहता है, किसान कंफ्यूज हो जाते हैं कि ज्ञापन एक ज्ञापन को देनी है, एक ज्ञापन को नहीं देनी है। तो हाईटेक दवाई है वो बढ़िया है, कोई दिक्कत नहीं, एवरमेक्टिन के नाम से आती है। तो लाने के बाद तीन चार सावधानियां हो गई, प्लस उनको क्या कि लाने के बाद पांच छह दिन, छह दिन, सात दिन, आठ दिन आप कहीं घुमाने मत लेके जाओ, उनको आराम करने दो। आप जो नई बकरियां लेके आए हो उनको ये नहीं कि दूसरे दिन लाते आप चराने के लिए बाहर ले गए, नहीं, उनको आराम करने दो, आप छह सात दिन तक रिलैक्स करने दो। और एक लाते ही आप अनाज शुरू मत करना उनका, ये सबसे बड़ी गलती करते हैं, वो स्ट्रेस में होती है, आप आते हैं उनको अनाज खिला देते हैं तो उनका पाचन नहीं होता है और जाम लग के या पेट चल के बकरियां वो मर जाती हैं। तो ये स्पेशल ध्यान रखना है। तो सूखा चारा होता है वो धीरे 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 उनको स्टार्ट करना है। अनाज है वो पांच चार दिन के बाद बिल्कुल थोड़ी सी मात्रा में देना है, फिर थोड़ा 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 करके बढ़ाना है। एक साथ आते ही आप मोटा करने का सोचोगे, अनाज देने का सोचोगे तो बीमार हो जाएंगे और मर जाएंगी। सबसे ज्यादा गलती यही करते हैं लोग। तो <clears throat> सूखा चारा है वो आप धीरे धीरे आने, आने के बाद पांच सात दिन सूखा चारा ही खिलाइए, अनाज वगैरह मत दीजिए। फिर देना शुरू करो तो थोड़ा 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 स्टार्ट करना आपको, ठीक है ना। वो लाते ही एक साथ ही आपको पूरा हरा चारा भी नहीं खिलाना है, ठीक है ना, कि दोनों टाइम पूरा ही हरा डाल दिया तो उनका पेट है वो खराब हो जाएगा। सूखे चारे से आपको स्टार्ट करना, नई बकरियां लाए उनको, तो धीरे धीरे पांच छह दिन के बाद अगर आपके पास हरा है तो एक टाइम थोड़ा थोड़ा हरा शुरू करो, थोड़ा थोड़ा अनाज शुरू करो, फिर वो रूटीन क्या धीरे धीरे सेट हो जाएगा। अभी हम भी क्या है कि अचानक कोई खाना चेंज करते हैं तो हम पेट खराब हो जाता है, वैसे हर पशु का होता है। तो कोई भी खाना चेंज करो तो एक साथ मत करो, थोड़ा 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 थोड़ा, या उसकी डाइट का दसवां हिस्सा आप पहले दिन दो उसको, ताकि नुकसान भी करे तो ज्यादा नहीं करेगा। फिर धीरे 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 धीरे, और पेट की बीमारियों का तो मैंने रामबाण इलाज बताया आपको। इससे पीछे वाला वीडियो, उससे पीछे वाला जो वीडियो मैंने बताया था, भूख खोलने का सौ परसेंट इलाज बताया था आपको, जो अजवाइन वाला फॉर्मूला बताया था मैंने घर पर बनाकर कैसे बनाना, वो तो सबको बना लेना चाहिए, काफी सस्ता है और घर पर आप आराम से बना सकते हो। तो उसमें तीन चार फायदे हो जाएंगे। एक तो उनकी सौ परसेंट भूख खुल जाएगी, ठीक है। दूसरा उनके पेट संबंधी जितनी भी प्रॉब्लम, अजवाइन भी देखो पेट के लिए बेस्ट है, सेंधा नमक भी पेट के लिए बेस्ट है, और जो मेथी है वो शाइनिंग के लिए, शरीर पर चमक के लिए, पेट के लिए, ये तीनों चीज आजम आजमा के लिए सबसे बेस्ट है पशुओं के लिए, ठीक है ना। अगर आप भी चाहो तो उसमें से आपका पेट खराब है तो आप भी ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, वो कोई नुकसान वाली कोई केमिकल है नहीं, ठीक है ना। देसी चीज है, कोई नुकसान नहीं करेगी, फायदा ही करेगी, ये मानो, यानी कि टूट टूट के पड़ेंगे। अगर वो देना आपने स्टार्ट कर दिया अनाज दाने में एक चम्मच वो मिला दो आप बनाया हुआ मिक्सचर, तो उनकी फुल भूख खुल जाएगी एकदम, यानी जितनी भूख, क्यों पेट में कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगी, जो खाना खाएंगे वो जल्दी हजम हो जाएगा, और जब जल्दी जल्दी भूख लगेगी, जल्दी जल्दी खाएंगे तो उनका वजन भी बढ़ेगा, बीमारियां भी नहीं आएंगी, डीवार्मिंग की भी मतलब अगर लेट सेट हो गए तो उससे कोई ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा उससे। तो दोस्तों इस वीडियो में एक एक चीज मैंने आपको बहुत जानकारी ध्यान से बताई है, तो एक एक चीज पर आपको अमल करना है अगर आप सौ परसेंट फायदा चाहते हो तो। नहीं तो ये छोटी छोटी चीजें अगर आप इग्नोर इग्नोर करोगे तो आप सोचते हो ना कि फलाने ने बकरी पालन किया था, उसका नुकसान हो गया, उसने बंद कर दिया, उसका shed बंद हो गया, लापरवाही करते हैं। जो मैंने कितनी बातें बताई आपको, तो नॉलेज होना बहुत जरूरी है दोस्तों, ठीक है ना। वो आप चाहे चल के आप कहीं नहीं जा सकते हो तो अपना यूट्यूब तो वीडियो तो है, वो आप घर बैठे कहीं भी देख सकते हो, बकरियां चराते चराते जंगल में भी देख सकते हो। कोई भाई अभी बकरियां चराते हुए जंगल में भी भेड़ चराते हुए ये वीडियो देख रहा है तो वो भी फायदा उठा रहा है, कोई घर पे बैठा देख रहा है तो वो भी फायदा उठा रहा है, कोई shed के अंदर बैठा है, कोई अपने रूम के अंदर बैठा है, कोई कहीं बैठा है, सब लोग फायदा, यानी ज्ञान कहीं भी मिले आपको लेना बहुत जरूरी है। तो दोस्तों आज का वीडियो आपको कैसा लगा, आज जो बातें मैंने बताई आपको कैसी लगी है, आप कमेंट में मेरे को जरूर बताओ कि ये बातें आपको सभी बातें पता थी क्या, अगर नहीं थी तो कौन कौन सी बातें आपको नहीं सीखने को मिली, मेरे को कमेंट में जरूर बताओ, ठीक है। और एक वीडियो आगे मैं और बनाने वाला हूं, बहुत से लोगों के क्वेश्चन आ रहे हैं कि सर अभी चुनाव चल रहे हैं पांच चार राज्यों में, तो क्या एनएलएम योजना चुनाव में चलेगी या नहीं चलेगी, इसको लेकर डिटेल से अगला वीडियो मैं बनाने वाला हूं, तो आप अगले वीडियो का इंतजार करें और सही सलामत रहे, sardi में अपने पशुओं का ध्यान रखें, आप अपना भी ध्यान रखें। मैंने तो जैकेट पहन रखी है, ठंड हुई थोड़ी ठंड हो रखी है आज, तो इसलिए मैंने जैकेट पहन रखी है, <clears throat> तो आप भी sardi का ध्यान रखें। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।